बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम dear students, I am your English teacher Khalid Hussain. आज 13th APRIL 2021 CLASS NEW 9th के लिए इंग्लिश के लेक्चर में हम प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस को पैसिव सेंस में सॉल्व करने लगे हैं, यानी इसकी पैसिव सेंस में ट्रांसलेशन को समझने लगे हैं, जो कि आपकी बुक के पेज नंबर 87 पर मौजूद है। तो बेटा आप अपनी बुक का, ग्रामर की बुक का पेज नंबर 87 खोल लीजिए और इस लेक्चर को गौर से सुनिए और किसी मसले की सूरत में या मुश्किल की सूरत में या समझ ना आने की सूरत में मुझसे राब्ता ज़रूर कीजिए, मैं आपका मुंतज़िर रहूँगा। तो चलिए आगाज़ करते हैं। आज के लेक्चर में हम प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस की पैसिव सेंस के बारे में पढ़ने वाले हैं। तो आइए आगाज़ करते हैं। सबसे पहले हम इसके तारुफ़ को देखते हैं। मौजूदा ज़माने में किसी काम के करने या होने के लिए ये टेंस इस्तेमाल होता है। ये ज़माना आम तौर पर मामूल में किए गए काम को ज़ाहिर करता है। तो बेटा इसकी निशानी होगी उर्दू फ़िक्रात के आखिर में ता है, ती है, ता हूँ, ते हैं वगैरह आता है। क्योंकि बेटा हम पैसिव सेंटेंसेस के बारे में पढ़ रहे हैं तो लिहाजा हमें एक्टिव सेंटेंसेस के बारे में भी इल्म होना चाहिए। तो आइए इस स्टेटमेंट को पढ़ते हैं और एक्टिव और पैसिव सेंटेंसेस के दरमियान क्या फ़र्क है उसे वाज़ेह करने की कोशिश करते हैं। In passive sentences we focus on object instead of subject. Passive voice के जुमलों में हम सब्जेक्ट की बजाय ऑब्जेक्ट को फोकस करते हैं। सब्जेक्ट की बजाय ऑब्जेक्ट को फोकस करते हैं, यानी एक्टिव सेंस में हम सब्जेक्ट को फोकस करेंगे जबकि पैसिव सेंस में हम ऑब्जेक्ट को फोकस करेंगे। इसी बात को एक एग्जाम्पल के थ्रू समझने थ्रू समझने की कोशिश करते हैं। काम किया जाता है, work is done. In this sentence we focus on work. इस सेंटेंस में हम वर्क पर फोकस करते हैं। सो वर्क is object, चुनाचे वर्क जो है वो ऑब्जेक्ट है। तो बेटा आप इसके स्ट्रक्चर को देखते हैं। स्ट्रक्चर में सबसे पहले हम ऑब्जेक्ट लिखेंगे, उसके बाद helping verb is am are. याद रहे कि is M R का इस्तेमाल ऑब्जेक्ट के मुताबिक किया जाएगा।
इस बात को मैं आगे चलकर इस नोट में समझाने की कोशिश करूँगा, लिहाजा पहले स्ट्रक्चर को कंप्लीट कर लेते हैं। उसके बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म आएगी, उसके बाद बाय, बाय के बाद सब्जेक्ट। तो आइए एग्जाम्पल देखते हैं। चाय बनाई जाती है, टी is made, इसमें जो ऑब्जेक्ट है वो टी है। तो अब बेटा इस ज़रूरी नोट की तरफ चलते हैं जिसमें इज़ एम आर के इस्तेमाल के बारे में वाज़े किया गया है। तो आइए देखते हैं। We use is if object is singular third person. अगर हमारा ऑब्जेक्ट सिंगुलर थर्ड पर्सन है तो हम इसके साथ इज़ इस्तेमाल करेंगे। अब सिंगुलर थर्ड पर्सन में जो अल्फाज, जो सब्जेक्ट शामिल हैं उनमें ही, she, it या कोई भी सिंगुलर नेम या सिंगुलर नाउन होगा। And we use am with I, और हम आई के साथ एम का इस्तेमाल करते हैं। हालांकि आई भी सिंगुलर है लेकिन ये थर्ड पर्सन नहीं, ये फर्स्ट पर्सन है। हमने सिर्फ third person he, she, it के साथ इज़ को इस्तेमाल करना है। And we use are with plural object, और हम प्लुरल ऑब्जेक्ट के साथ आर का इस्तेमाल करते हैं और प्लुरल ऑब्जेक्ट में दे, we, you और प्लुरल नाउन्स शामिल हैं। तो आइए इसी स्टेटमेंट को, इसी बात को हम एग्जाम्पल्स के थ्रू वाज़े करने की कोशिश करते हैं। फर्स्ट एग्जाम्पल है, घड़े पानी से भरे जाते हैं। घड़े पानी से भरे जाते हैं। अब इसमें घड़े क्योंकि ऑब्जेक्ट है, लिहाजा हम ऑब्जेक्ट को फर्स्ट ऑफ ऑल यानी सबसे पहले लिखेंगे pitchers are filled with water. अब पिचर्स क्योंकि प्लुरल है लिहाजा इसके साथ हमने आर का इस्तेमाल किया। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखिए, मुझे जुर्माना किया जाता है। I am fined. I am fined. Fine जुर्माना करना और फाइंड उसकी थर्ड फॉर्म। नेक्स्ट एग्जाम्पल को देखते हैं, शरीफ आदमी की इज्जत की जाती है। यहाँ पर शरीफ आदमी ऑब्जेक्ट है जो कि सिंगुलर नाउन है, लिहाजा इसके साथ हम इज़ इस्तेमाल करते हैं। A gentleman is respected. A gentleman is respected. इसके बाद बेटा हम नेगेटिव सेंटेंसेस की तरफ चलते हैं। नेगेटिव सेंटेंसेस में सबसे पहले हम इसके स्ट्रक्चर को देखेंगे। स्ट्रक्चर में जैसा कि ए, सामने दिखाया गया है। सबसे पहले ऑब्जेक्ट लिखेंगे, ऑब्जेक्ट के बाद is M R, उसके बाद नॉट का इजाफ़ा किया जाएगा, उसके बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म लिखेंगे, उसके बाद बाय और बाय के बाद सब्जेक्ट का जिक्र होगा। एक बात याद रहे बेटा, आम तौर पर उर्दू के सेंटेंसेस में सब्जेक्ट का जिक्र नहीं होता। अगर सब्जेक्ट का जिक्र ना दिया गया हो तो हम अपना सेंटेंस यानी जुमला वर्ब की थर्ड फॉर्म पर ही ख़त्म कर देंगे। लेकिन अगर सेंटेंस में यानी फ़िक्रे में सब्जेक्ट का जिक्र भी दिया गया हो तो फिर बाय और सब्जेक्ट भी वर्ब की थर्ड फॉर्म के बाद लिखेंगे। तो आइए एग्जाम्पल्स के थ्रू इन बातों को वाज़े करने की कोशिश करते हैं। फर्स्ट एग्जाम्पल्स हैं, एग्जाम्पल देखें, कुत्तों को शाम के वक्त नहीं बांधा जाता। अब आप इसमें अगर गौर करें तो इसमें बांधने वाले का जिक्र नहीं, यानी सब्जेक्ट का जिक्र नहीं है, लिहाजा हमारा सेंटेंस वर्ब की थर्ड फॉर्म पर कंप्लीट हो जाएगा। तो कुत्ते क्योंकि ऑब्जेक्ट है तो लिहाजा dogs are not chained in the evening, यहाँ पर हमारा ऑब्जेक्ट प्लूरल है जिसके साथ हम आर हेल्पिंग वर्ब यूज़ करेंगे। नेक्स्ट सेंटेंस देखिए, इस फ़कीर को कुछ नहीं दिया जाता। फ़कीर यहाँ पर सिंगुलर नाउन है, लिहाजा इसके साथ हम इज इस्तेमाल करेंगे। This beggar is not given anything, this beggar is not given anything. जी बेटा, तो इसके बाद इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस को देखते हैं। इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस में सबसे पहले हम is M R का इस्तेमाल करते हैं, यानी ऑब्जेक्ट से पहले is M R लगाएंगे, उसके बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म लिखेंगे, उसके बाद बाय का जिक्र होगा, उसके बाद हम सब्जेक्ट लिखेंगे। आइए इसी बात को हम एग्जाम्पल्स के थ्रू वाज़े करते हैं। तो बेटा पहला सेंटेंस है, क्या सुबह कौमी तराना गाया जाता है? Is national anthem sung in the morning. अब क्योंकि नेशनल एंथम सिंगुलर ऑब्जेक्ट है, लिहाजा हमने इसके साथ इज़ का इस्तेमाल किया। सेकंड एग्जाम्पल देखिए, मुझे तंग क्यों किया जाता है? अगर इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस में क्यों, कब, कैसे, कहाँ, यानी when, why, where या हाउ वगैरह का जिक्र आ जाए तो इस सेंटेंस को बनाने के लिए सेंटेंस में मौजूद मतलूबा लफ्ज़ को या मतलूबा वर्ड को लिखने के बाद स्ट्रक्चर के मुताबिक इंटेरोगेटिव सेंटेंस को बनाते हैं, यानी ऑब्जेक्ट से पहले is M R लिखते हैं। यहाँ पर देखिए आई ऑब्जेक्ट है, इससे पहले एम लिखा।
Why am I teased. मतलूबा लफ्ज़ लिखने के बाद एम फिर आई फिर teased. Why am I teased. जी बेटा, तो ये था हमारा आज का लेक्चर। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये लेक्चर बड़े अच्छे तरीके से समझ आ गया होगा। अगर इसमें किसी किस्म का कोई मसला हो तो आप मेरे नंबर पर मुझसे राब्ता कर सकते हैं। इंशाअल्लाह I will satisfy you. Thank you.